हाल ही में अभी एक विदेशी दौरे पे गई थी, जहां पर उन्होंने शिक्षा व्यवस्था को लेकर यहां के कई सारे सवाल उठाए थे विदेश में जाकर कि आखिर कोई सरकार तो आई जो शिक्षा मॉडल पर काम कर रही है देश में।
दिल्ली का सबसे सुंदर, सबसे स्वच्छ निगम का वार्ड था श्रीनिवासपुरी, आज नरक के रूप में भोग रहा है। जो अपने आप को अब डिप्टी सीएम की पोजीशन पर डेवलप करने वाली महिला नेता बनी है, जिसने तीनों वार्ड हारे हैं अपने, अगर इनके अंदर थोड़ी सी भी गैरत हो तो इनको रिजाइन देना चाहिए।
पानी की समस्या, पानी की समस्या बहुत ज़्यादा है, लोग गंदा पानी पीने को मजबूर हैं, इसको लेकर कोई कदम?
उन माफियाओं को बढ़ाना चाहते हैं जो पानी बेच रहे हैं। आतिशी मरलेना जी को, लेकिन उनका नैतिक दायित्व तो बनता है कि अपने क्षेत्र की जनता को स्वच्छ पानी दें और नल से जल पहुंचे, ये उनका प्रयास होना चाहिए, जो करने में नाकामयाब रहे हैं।
जिस तरीके से विपक्ष एकजुट हो रहा है, अभी पटना में मीटिंग हुई, अरविंद केजरीवाल भी वहां पहुंचे थे, क्या लगता है 2024 में क्या आने वाले हैं परिणाम, क्या बदलाव होगा, क्या इस बार कुछ बदलाव, बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं?
जब उन्होंने उस मीटिंग के अंदर इन्वॉल्व होना नहीं था तो क्यों गए पटना, किस लिए गए थे वहाँ किराया फूक करके? मैं पूछना चाहता हूँ कि दोगली राजनीति छोड़ दो।
ये क्षेत्र कालका जी विधानसभा के अंतर्गत आता है। कालका जी से आतिशी जी विधायक हैं। हाल ही में अभी एक विदेशी दौरे पे गई थी, जहां पर उन्होंने शिक्षा व्यवस्था को लेकर यहां के कई सारे सवाल उठाए थे विदेश में जाकर कि आखिर कोई सरकार तो आई जो शिक्षा मॉडल पर काम कर रही है देश में।
आतिशी जी जिस क्षेत्र से विधायक हैं, मैं वहीं से निगम पार्षद हूँ। आपने कल का वीडियो देखा होगा, इस क्षेत्र को अगर नरक बनाने का किसी ने काम किया है तो ये एक पहली एमएलए है जिसने कालकाजी विधानसभा को, जो दिल्ली का सबसे सुंदर, सबसे स्वच्छ निगम का वार्ड था श्रीनिवासपुरी, आज नरक के रूप में भोग रहा है। कोई डेवलपमेंट का काम उन्होंने सिंगल परसेंट कराया नहीं। जो नालियाँ, जो सड़कें हमने बनाई थी उनको जल बोर्ड के नाम पर काट दिया है। कोई डेवलपमेंट का काम नहीं है किसी भी झुग्गी बस्ती में। जो हमारा सलम एरिया है, सेवा बस्ती है, उनके अंदर ना नाली बनाई है, ना खरंजा लगाया है, ना कोई सड़क बनाई है, ना कोई डिस्पेंसरी खोली है, ना कोई बिजली के पोल लगाए हैं, ना लाइटें लगाई हैं, और जो लगी हुई व्यवस्था को उसको चरमरा दिया है। कल की आपने कर्पूरी ठाकुर कैंप की अगर वीडियो देखी हो सोशल मीडिया पर, अब तक चार हज़ार लोग उसको देख चुके हैं। उसको देखा हो तो दिखाइए। एक डेढ़ डेढ़ दो दो फुट पानी में से मेरी बच्चियां, मेरी बहनें, मेरे बच्चे लोग जाने के लिए मजबूर हैं, लेकिन उनकी पानी की निकासी नहीं है।
एक टॉयलेट ब्लॉक ऐसा नहीं है जिसमें पूरे नल लगे हों, पूरी टॉयलेट की पॉट पूरे लगे हों, सब टूटे हुए बेहाल हैं। वहाँ के कर्मचारियों को छः छः महीने से सैलरी नहीं मिली है, सड़ रहा है, कोई एसिड वहाँ पर आता नहीं है, कोई ब्लीचिंग पाउडर वहाँ जाता नहीं है सफाई के लिए। ऐसा नरक कालकाजी विधानसभा को बनाया है, इसका जवाब भी जनता समय पर देती है। आज उसी का परिणाम है कि ये पहली ऐसी जो अपने आप को अब डिप्टी सीएम की पोजीशन पर डेवलप करने वाली महिला नेता बनी है, जिसने तीनों वार्ड हारे हैं अपने। अगर इनके अंदर थोड़ी सी भी गैरत हो तो इनको रिजाइन देना चाहिए, इनको त्याग पत्र देना चाहिए, क्योंकि जनता ने इनको नकार दिया है और इनके तीनों पार्षद औंधे मुंह गिरे हैं, तीनों के तीनों हारे हैं।
जब मैं ग्राउंड लेवल पर जाता हूँ द्वारका कालकाजी विधानसभा के क्षेत्र में, पानी की समस्या, पानी की समस्या बहुत ज़्यादा है, लोग गंदा पानी पीने को मजबूर हैं, इसको लेकर कोई कदम?
कितनी विडंबना है, देश की आज़ादी के बाद आज देश विश्व मॉडल पर पहुंच रहा है। देश के प्रधानमंत्री डेवलपमेंट की बात करते हैं, देश के प्रधानमंत्री वेपन एक्सपोर्ट की बात करते हैं, ये स्वाभाविक और स्वाभिमान की बात है। लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री को जो हमारे मौलिक अधिकार हैं, एक स्वच्छ पानी देने का अधिकार है स्टेट गवर्नमेंट का, और स्टेट गवर्नमेंट में भाषण देने वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं। कभी मुख्यमंत्री साहब एलजी साहब पर उंगली उठाते हैं, कभी दूसरे प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों से बात करते कि पानी नहीं आ रहा, पानी नहीं छोड़ा जा रहा। आज मैं आपको बताऊं, कालकाजी विधानसभा के अंदर 50% एरिया ऐसा है जहां पक्का पीने का पानी नहीं है, सिर्फ ट्यूबवेल के ऊपर जिंदा रहना पड़ रहा है और ट्यूबवेल के अंदर भी दूषित पानी लोगों तक पहुंच रहा है। सीवर के और पानी की लाइनें मिली हुई हैं। श्रीनिवासपुरी के आप क्षेत्र में चले जाएं, कितने लोग इस अहंकार से रोज पानी को दिखाते हैं और मोल पानी खरीद करके वो पीने के लिए मजबूर हैं। ये सिर्फ उन माफियाओं को बढ़ाना चाहते हैं जो पानी बेच रहे हैं। तो दिल्ली के मुख्यमंत्री साहब, डिप्टी मुख्यमंत्री साहब तो उन्होंने बनाई नहीं है, पर डिप्टी की उनको बराबर के अधिकार उनको दे दिए हैं, उतने विभाग उनको दे दिए हैं आतिशी मरलेना जी को। लेकिन उनका नैतिक दायित्व तो बनता है कि अपने क्षेत्र की जनता को स्वच्छ पानी दें और नल से जल पहुंचे, ये उनका प्रयास होना चाहिए, जो करने में नाकामयाब रहे हैं ये लोग।
सर, आखिरी सवाल मेरा आपसे रहेगा, 2024 का लोकसभा चुनाव बेहद नज़दीक है, जिसको लेकर सभी पार्टियां अभी से तैयारियां कर रही हैं। जिस तरीके से विपक्ष एकजुट हो रहा है, अभी पटना में मीटिंग हुई, अरविंद केजरीवाल भी वहां पहुंचे थे, क्या लगता है 2024 में क्या आने वाले हैं परिणाम, क्या बदलाव होगा, क्या इस बार कुछ बदलाव, बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं?
अरविंद केजरीवाल साहब एक बंदर के समान, जैसे एक बार एक बंदर को जंगल का राजा बना दिया, अब जो है शेर रोज बकरी के बच्चे को खा जाता था, तो उन्होंने कहा, दरखास्त लगाई बानर साहब से, रोज राजा बन गए थे कि आप कुछ बचाव कीजिए, तो वो क्या करते हैं, इनका हाँ मैं कोशिश करता हूँ, वो इस डाल से उस डाल पे, उस डाल से इस डाल पे, कि देखो मेरे कहीं मेरी कसर हो कहीं भी मेरी भाग दौड़ में तो आप बताओ। तो केजरीवाल साहब तो ऐसे ही भाग दौड़ कर रहे हैं। जब उन्होंने उस मीटिंग के अंदर इन्वॉल्व होना नहीं था तो क्यों गए पटना, किस लिए गए थे वहाँ किराया फूक करके? मैं पूछना चाहता हूं कि दोगली राजनीति छोड़ दो, आप राजनीति करो, मूल्यों पर आधारित राजनीति करो, लोगों के दर्द को मिटाने के लिए राजनीति करो। आप अपने आप को भगत सिंह के यशस्वी वंशज बता करके आए थे, भगत सिंह के उपासक बता करके आए थे, और लोगों को काम करते हो किसका? आप काम करते हो मुंह छिपाने और चोरी का काम। अगर आप विपक्ष की राजनीति करना चाहते हैं तो सत्ता पक्ष को उस जगह आप कोसो जहां उनकी कमी हो। आप अब उनको ब्लैकमेल करते हो विपक्ष के लोगों को भी कि आप पहले दिल्ली के मैटर पे मेरे साथ आइए, जिनसे आप साथ आने की बात करते हो उनके विरोध में आप रैली करते हो, तो आपका कोई स्टैंड क्लियर नहीं है, आप किसी लायक नहीं है और बेहतर होगा आप अपने घर में बैठ जाइए। और विपक्षी पार्टियों को भी बताना चाहता हूं, पक्ष और विपक्ष देश की एकता और अखंडता के आगे कोई मायने नहीं रखता। जब हमारा देश मजबूत होगा, हमारा देश आगे राष्ट्र के प्रति समर्पित भाव आप में रहेगा तो लोग आपको पूजेंगे। और आप अगर देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जो आज देश को पुनः सोने की चिड़िया बनाने जा रहे हैं उनके विरोध में चलेंगे, जनता आपको आपकी औकात दिखा देगी।
सर, श्रीनिवासपुरी में आपने काफ़ी काम किया, लेकिन अब आप बोल रहे हैं कि थोड़ी बाधाएं आ रही हैं, उसके लिए आप क्या कदम उठाएंगे? क्योंकि आप निरंतर इस लाइन में चलना चाहते हैं, जनता की सेवा करना अगर चाहते हैं तो क्या आगे के कदम होंगे?
हमारा संघर्ष हमारा नारा है। हमने एक हफ्ते में अगर ये स्टैंडिंग कमेटी का चुनाव कराएं, सभी निगम पार्षदों को, 250 निगम पार्षद हैं दिल्ली में, उनको उनके बजट अलॉट करें, 5-5 करोड़ रुपया लोगों के डेवलपमेंट के काम होने चाहिए, क्षेत्र के काम होने चाहिए, दिल्ली के लोगों की जो समस्याएं उनका समाधान होना चाहिए। इस पर काम करेगी दिल्ली की सरकार, नहीं तो हम आंदोलन के रास्ते पर चलने के लिए मजबूर होंगे और ईंट से ईंट बजा देंगे। ना मुख्यमंत्री को सोने देंगे, ना उसकी चोरों की टीम को सोने देंगे। और अपना अधिकार जो जनता का है, जिन्होंने जनता ने जिस स्वेच्छ भावना से, जिस आदर और सत्कार के साथ हमें चुना है, हमें उनका इंसाफ दिलाने का प्रयास करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमको समय देने के लिए।
धन्यवाद आपका और आपके श्रोताओं का, जिनका स्नेह और आशीर्वाद मेरे सर पर रहता है। इसके लिए हृदय से मैं आपको और आपकी टीम को बहुत बहुत अभिनंदन और स्वागत करता हूँ।
दिल्ली में एमसीडी के चुनाव तो संपन्न हो गए हैं, लेकिन जिस तरीके से पार्षदों के अंदर रोष है, जिस तरीके से पहले काम कर पा रहे थे एमसीडी में, विगत वर्षों से, कई वर्षों से भारतीय जनता पार्टी थी और श्रीनिवा वार्ड कालकाजी विधानसभा के अंदर श्रीनिवासपुरी जो वार्ड है, इसमें कई वर्षों से राजपाल जी काम कर रहे हैं और निरंतर यही कोशिश है कि आने वाले समय भी इस तरीके से काम जारी रहे। वीडियो जर्नलिस्ट विशाल के साथ मैं रमन दीक्षित, nation live.